नमस्कार, शिल्पा गुपता की रसोई में आप सभी का स्वागत है तो आज हम ठंड के मौसम में खाई जाने वाली मसाला बनाएंगे जो की बहुत ही हेल्दी होता है ठंड के मौसम के लिए तो इसे बनाने के लिए हम नारियल ले लिए हैं ये ताजा नारियल है इसे कट कर चोटे चोटे टुक्रों में उसके जगा आप गड़ी भी ले सकते हैं ये छोहारा ले लिए हैं इसे हम 5-6 घंटे के लिए पानी में भीगो करके रख दिये थे ताकि अच्छी से फूल जाए पीसने में सुभी धाओ कच्चा हल्दी चील के कट कर लिए हैं 100 ग्राम और ये अद्रक को भी चील के हम पतला पतला कट कर लिए हैं ये 200 ग्राम है थोड़ा सा कलोंजी लिए हैं कलोंजी ज्यादा नहीं पड़ता है क्योंकि ये थोड़ा सा तीखा टेस्ट में रहता है अजवाइन थोड़ा सा ज्या करके त्यार कर लिए नारियल अद्रक अजवाइन जीरा और कलुंजी एक ही में पीछ लिए हैं हल्दी अच्छे से पीछ लिए हल्दी भी अलग ही पीछ ना था और च्वारा पीछ के अलग कर लिए हैं अब एक बड़े साइज का कराई लेंगे क्योंकि यह बहुत ज्यादा उर्ता है इसलिए इसमें आप छोटे कराई का यूज ना करें तो तेल डाल दिये सर्सों का उसके बाद हम आधा चमच मेथी दाना डालें मेथी दाना जब अच्छे से जल जाएगा तब हम इसमें हल्दी डालेंगे सबसे पहले हल्दी डालना होता है क्योंकि हल्दी में ब कच्छा हल्दी हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही लाबदायक होता है उसके बाद हम अदरक पिसा हुआ डाल देंगे सारे चीजों को हमें बहुत ही महिन पेश्ट त्यार करना है मोटा बिल्कुल भी नहीं नहीं तो खाने में वो टेस्टी नहीं लगेगा तो अदरक डाल करके भी हम अच्छे से मिला लेंगे जब अच्छे से मिल जाएगा तो थोरी देर बाद हम अजवाइन, जीरा और कलोंजी का भी पेश्ट डाल देंगे और इन सारी चीजों को हम 10 से 15 मिनट भूनेंगे और गैस का फ्ले मेडियम कर देंगे ज्यादा हाई भी नहीं और ज्यादा लो भी नहीं रखना है मेडियम पे हम 10 से 15 मिनट भूनेंगे ताकि मसाला का कच्छापन दूर हो जाए तो ये हमारा 10 से 15 मिनट हो चुका है भूनते भूनते तो च्छे से चला लेंगे तो अब हम फ्ले म को हाई कर दिये हैं लगातार चलाते हुए तो इसलिए तेल का पता नहीं चल रहा है बांकी तेल इसमें अभी भी बहुत सारा है तो इसे हाई फ्ले म पर अभी हम चलाते हुए अब हम इसमें दो बड़ा कटोरा पानी डालेंगे लगबग एक लिटर हम पानी डाल रहे हैं एक लिटर से भी ज़्यादा आपका मसाला जितना है समझे उसको हमें पतला करना है पूरा क्योंकि अगर आप ऐसे ही भून के खाते हैं तो मसाला आपके लिए हानिकारक हो सकता है जो कि आपके पेट के लिए अच्छा नहीं होगा पानी डाल कर अगर हम इसे पकाते हैं तो मसाला बहुत ही अच्छे से कूक होता है और हमारे स्वास्त के लिए बहुत ही लाबदायक होता है तो अब हम इसमें नारियल का पेस्ट और छुहारा का पेस्ट भी डाल देंगे और इन सारी चीजों को अच्छे से मिला लेंगे अभी ये बहुत ज्यादा पतला है तो इसे हम तब तक गाढ़ा करेंगे मेडियम फ्लेम पर ही करना है, हाई फ्लेम पर नहीं क्योंकि इसे हमें बहुत अच्छे से कुक करना है अगर आप बहुत अच्छे से इसमें पानी में पकाते हैं तो टेस्ट भी बहुत अच्छा हता है प्लस हमारे स्वास्त के लिए भी बहुत अच्छा होता है तो उसमें डालने के लिए हम गूर ले लिए इसमें चीनी का यूज बिल्कुल भी ना करें गुर का अंदाजा जितना मसाला है उसके बराबर ही लिजी यानि कि शारा मिला कि अगर 500 गुर्ण से ज्यादा है जितना मसाला है उसे अनुसारा अगुर्ण डालिए गुर का इसमें कमी नहीं कीजी नहीं तो कम मिठास अच्छा नहीं लगेगा तो हम 500 ग्राम से ज्यादा गुर डाले हैं तो उसे भी हम अच्छे से भूनते वे देखिए इस कलर का आगया जिसे डालते हैं गुर वगेरा तो बहुत ज्यादा उड़ता है इसलिए हम उस टाइम का सुट नहीं किये है तो आब ये बिल्कुल भी नहीं ओड़ रहा है तो जिस टाइम मसाला वो पानी डालने के बाद बहुत ज्यादा उड़ता है तो आप ढग ढग करके चलाए उसके बाद हम बन चुका है तो ड्राइफ फ्रोट्स कुछ डाल देंगे काजो किसमिस और अब हम साथ में ही घी डालेंगे घी भी इसमें अच्छे से डालिए घी ये स्टार्टिंग में नहीं डाले क्योंकि बहुत ज्यादा उरता है तो वो बरवादी हो जाएगा इसलिए घी जब उरना बंद हो जाए मसाला तब आप इसमें घी डाले तो इसे भी हम पाँच से साथ म्निट घी डालने के बाद भूनेंगे घी डालने के बाद भूनने से बहुत ही अच्छा खुसबू आता है तो ये की अभी डिलिवरी हुआ है तो आप उसे ठंड के मौसम में ये मसाला जरूर खिलाए तो ये बच्चे और मा के लिए दोनों के लिए बहुत ही फैदेमंद होता है तो जब भी आप इस मसाला का यूज करें तो बहुत ज्यादा नहीं दो से तीन चमच खाए और गर्म दूद तो ये मसाला बिल्कुल भी आपको ख़ड़ावी नहीं करेगा तो ये मसाला हमारा भूंते भूंते रेडी हो चुका है तो बस पांस से साथ मिनट घी डालने के बाद भूनना है तो ये पर्फेक्ट मसाला हमारा बन करके तयार हो गिया है तो अब हम इसे serve करेंगे, तो आप जब भी इसे serve करें, तो हलका सा गर्म कर लें, क्योंकि ठंड में घी जम जाता है, तो इसलिए जब भी आप यूज करें, तो बहुत ही tasty लगता है, प्लस जब यूज करें, तो फिर दूद का 7 जरूर करें, तो ये आपके लिए ठंड में, एक बार बना लीजी और 10 से 12 दिन आप इसे अराम से खा सकते हैं फिर जब समाप्त हो जाए तो फिर से बना ले तो ये बहुत ही टेस्टी लगता है तो आप खुद भी खाए और घर में सभी को जरूर खिलाए तो हमारे तरीके से बनाई गई मसाला आपको कैसा लगा हमें कॉ करके जरूर बताए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें